तो दोस्तों, Paradise Educator चैनल में आपका स्वागत है। आज हम Class 9th Maths के chapter number 1 Number System के एक एग्जाम्पल नंबर 4 को आपके लिए लेकर आए हैं। ये एग्जाम्पल आपको RS Aggarwal के पेज नंबर 22 पर मिल जाएगा। क्या है example? Insert a rational number and an irrational number between 3 and 4। हमें 3 एंड 4 के बीच में एक रैशनल नंबर इंसर्ट करना है और एक Irrational नंबर इंसर्ट करना है। मैं पहले बहुत सारी ऐसी वीडियो ला चुका हूं कि आप कैसे दो नंबर्स के बीच में रैशनल नंबर इंसर्ट करोगे। तो अगर आपने नहीं देखी है वो सारी वीडियो तो ऊपर आई बटन में हमारी Class 9th की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। उसमें बहुत सारे ऐसे वीडियोस पड़े हुए हैं जिसमें मैंने आपको सिखाया है कि दो नंबर्स के बीच में एक रैशनल नंबर कैसे इंसर्ट करना है, दो रैशनल नंबर कैसे इंसर्ट करने हैं, 100 रैशनल नंबर कैसे इंसर्ट करने हैं और एन रैशनल नंबर्स कैसे इंसर्ट करने हैं। तो वो वीडियो जाकर जरूर से देख लीजिएगा। आज इस वीडियो का मेन उद्देश्य क्या है, मेन एम क्या है कि आपको मैं सिखाऊं कि दो नंबर्स के बीच में कैसे एक Irrational नंबर को ऐड किया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, क्वेश्चन कंप्लीट करने के लिए हम सबसे पहले एक रैशनल नंबर इंसर्ट करते हैं between 3 and 4। To add a rational number, ठीक है, हम क्या करेंगे, एज्यूम कर लेंगे कि ए जो है हमारा वो 3 है और बी जो है हमारा वो 4 है। ठीक है, तो हमें बस एक रैशनल नंबर इंसर्ट करना है, तो हम कुछ नहीं करें, हम 3 और 4 के बीच की वैल्यू अगर हम फाइंड कर लें तो हमें वो नंबर मिल जाएगा जो हमें चाहिए, मतलब एक रैशनल नंबर मिल जाएगा। और आपको पता है कि दो नंबर के बीच का अगर आपको वैल्यू पता करना है तो आप उनका एवरेज करते हो, आप उनका मीन लेते हो। ठीक है, तो 3 एंड 4 का जब आप मीन लोगे तो आपको 3 प्लस 4 बाय 2 मिलेगा, मतलब कि 3.5 मिल जाएगा। और 3.5 क्या होता है, 3.5 हमारा एक रैशनल नंबर होता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने क्या किया, 3 और 4 के बीच में एक रैशनल नंबर फाइंड कर लिया। अब हम क्या करते हैं, 3 और 4 के बीच में एक Irrational नंबर फाइंड करते हैं। ठीक है, to add an irrational number, अब हम क्या करेंगे, फिर एज्यूम करेंगे let a is equal to 3, b is equal to 4। ठीक है, अब जब मैंने आपको प्रॉपर्टीज ऑफ Irrational नंबर पढ़ाई थी अपनी पिछली वीडियो में, तो मैंने आपको बताया था कि जब भी आपको दो नंबर मिले और आपको उनके बीच में एक Irrational नंबर ऐड करना है तो आप क्या करो, आप ये करो जो भी मैं करने जा रहा हूं। हमें 3 और 4 के बीच में एक Irrational नंबर ऐड करना है। ठीक है, तो मैंने आपको तरीका बताया था कि आप अंडर रूट लिखो, ए लिखो और उसको बी से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये जो आपको नंबर मिलेगा ये नंबर क्या होगा, ये एक Irrational नंबर होगा। ये क्या होगा, एक Irrational नंबर। तो अगर हम 3 और 4 के बीच में इंसर्ट करना चाहते हैं एक Irrational नंबर को, तो हम क्या करेंगे, 3 क्रॉस 4 करेंगे, मतलब रूट ट्वेल्व।
तो ये रूट ट्वेल्व कहाँ लाई करेगा, ये रूट ट्वेल्व लाई करेगा थ्री और फोर के बीच में। और ये रूट ट्वेल्व क्या है, ये रूट ट्वेल्व एक Irrational Number है। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे दो नंबर्स के बीच में एक Irrational Number को ऐड किया जाता है। मेन एम हमारा ये था कि आपको सिखा सकें कि आप दो नंबर्स के बीच में एक Irrational Number कैसे इंसर्ट करोगे। बाकी रैशनल नंबर इंसर्ट करना अगर आप हमारे चैनल पर शुरुआत से जुड़े हुए हो तो आपको आता होगा, और नहीं आता है तो आप वीडियो जाके वो ज़रूर देखिएगा जिसमें मैंने आपको सिखाया है कि दो नंबर्स के बीच में रैशनल नंबर कैसे ऐड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगली वीडियो जल्द आएगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।